जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है हिमांशु कुमार और इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं आज Indian Infotech and software limited company के बारे में। देखिए, Indian Infotech and software limited के बारे में पहले भी इस चैनल पर काफ़ी बातें हुई है। इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, उस प्रॉब्लम के बारे में मैंने बहुत डिटेल से बताया है। तो इस वीडियो में उस प्रॉब्लम के बारे में ना बात करके हम लोग सीधे सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि यदि यदि इस स्टॉक में हमारा पैसा फंसा हुआ है तो उस पैसे को यानी कि उस लॉस को रिकवर कैसे करना है, और क्या इस वीडियो में यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि लॉस को रिकवर किया जा सकता है कि नहीं किया किया जा सकता है। इसी मुद्दे पर एकदम आसान भाषा में आपको बताऊंगा कि Indian infotech में यदि आपका इन्वेस्टमेंट है तो इस कंपनी में आपको क्या करना है। तो चलिए शुरू शुरुआत करते हैं शुरू से। देखिए, Indian infotech में अभी देखेंगे तो इस कंपनी का शेयर प्राइस चल रहा है एक रुपये बानवे पैसा के आसपास, और आज के दिन देखेंगे तो तकरीबन इसमें जीरो पॉइंट पाँच दो परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली है। ये गिरावट कोई नया बात नहीं है। देखिए, अभी देखेंगे तो पिछले छः मंथ में भी तकरीबन तेईस परसेंट के आसपास स्टॉक टूटा है। पिछले एक मंथ में भी देखेंगे चार परसेंट, पिछले एक सप्ताह में देखेंगे तकरीबन साढ़े तीन परसेंट के आसपास स्टॉक टूटा है। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पिछले ये जो मैंने अभी बताया छः मंथ में इतना टूटा है और एक मंथ में इतना टूटा है। जो दूसरे पेनी स्टॉक जो आप देखेंगे, जो दूसरी छोटी कंपनियां हैं, उनके शेयर प्राइस में देखेंगे तो इन दिनों तेज़ी देखने को मिल रही है। चाहे आप वो सिक्स मंथ के बेसिस पर देखें, एक मंथ के बेसिस पर देखें या एक सप्ताह के बेसिस पर देखें, तमाम ऐसे पेनी स्टॉक है, चाहे लुहारका मीडिया है, केबीसी ग्लोबल है, आप देख लीजिए सबके शेयर प्राइस में एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। लेकिन इस स्टॉक में कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही। इसमें देखेंगे तो एक दिन की यदि बात करें तब भी इसमें गिरावट ही देखने को मिल रहा है और ये गिरावट काफ़ी समय से चल रहा है। यदि आपको मैं स्क्रीनर पर ले चलूँ, जो वेबसाइट है जिस जो कंपनियों के बारे में पूरा डिटेल बताता है, यहाँ पर भी आप देखेंगे तो एक लंबी समय से इसका चार्ट पैटर्न डाउन ट्रेंड में है। देखिए, चार्ट बोलता है यदि टेक्निकल एनालिसिस को आप समझ गए तो आपको किसी कंपनी में लॉस होगा ही नहीं, ये मुझसे लिख कर रख लीजिए। इसलिए टेक्निकल एनालिसिस किसी भी कंपनी का काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है जब आप उसमें पैसा लगाते हैं या आपका पैसा लगा हुआ है। फंडामेंटली देखिए वो वो भी ज़रूरी है, लेकिन मेन टेक्निकल एनालिसिस सब कुछ बता देता है, इसलिए फंडामेंटल के जाल में फंसना ही नहीं है। हालांकि उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन फिलहाल अभी ये समझिए कि इसमें करना क्या है। देखिए, Indian infotech का मार्केट कैप कम होकर आ गया है सिर्फ एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए, जहां इस कंपनी का मार्केट कैप मतलब एक हज़ार करोड़ के आसपास हो गया था जब इसका प्राइस यहाँ पर था। तो अभी देखिए प्राइस जब यहाँ पर आया तो इसका मार्केट कैप एक सौ तिरानवे करोड़ हो गया, जो कतई ठीक नहीं है। कंपनियों का मार्केट कैप धीरे धीरे बढ़ते रहना चाहिए, न कि कम होना चाहिए। और ये बढ़ेगा कैसे? जब कंपनियों का शेयर प्राइस बढ़ेगा तब मार्केट कैप बढ़ेगा। मार्केट कैप कम होने का मतलब है कि अभी इसमें तेजी आने की कोई उम्मीद नहीं है। इसीलिए आप देखेंगे तो शेयर प्राइस में अभी यहाँ पर अभी भी ये डाउन ट्रेंड में, ऐसा नहीं है कि एकदम सपाट हो गया, ऐसा नहीं कंसोलिडेट कर रहा है। इसको कंसोलिडेशन रेंज में नहीं कहेंगे। कंसोलिडेशन रेंज में तब कहते हैं कि जब कोई स्टॉक एकदम सपाट उसका चार्ट चल रहा हो। लेकिन आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि अभी भी इसका प्राइस डाउन ट्रेंड में ही है, और जब तक डाउन ट्रेंड में है तब तक ये नहीं कह सकते हैं कि अब इसमें तेज़ी आएगा या कब इसमें तेज़ी आएगा। हालांकि तेज़ी आएगा, लंबी अवधि में आएगा, कुछ दिनों के बाद आएगा, इस बात की प्रबल संभावना है। लेकिन क्या आपको तब तक इसमें इंतजार करना है? मेरा देखिए एक बात आपको कहना है कि यदि जो लोग यहाँ पर बाई किए होंगे, यहाँ पर बाई किए होंगे और अभी तक रुके हुए हैं तो आप इंतजार कर लीजिए। या अभी कुछ लोग निकलने के लिए सोच रहे, काफ़ी काम का पैसा लगाते हैं और काफ़ी उनको लॉस हो रहा है, परेशान हो गए हैं, तब मैं कहूँगा कम से कम आप आधा शेयर यानी कि हाफ क्वांटिटी तो ज़रूर सेल कर दीजिए और बाकी का हाफ क्वांटिटी इसमें रोक सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी का जो भविष्य है ना अधर में है। एक तो इस कंपनी के बारे में मैंने प्रॉब्लम के बारे में काफ़ी बातें आपको बताई कि एक तो जो इसका नाम है Indian infotech and software limited, नाम में ही गलत चीज़ लगा है, software ltd लगा है। ये कंपनी आईटी सेक्टर से बिलोंग नहीं करती है, आपको पता है। ये एक एनबीएफसी कंपनी है। एनबीएफसी यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो लोन वगैरह प्रोवाइड करती है, यानी फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करती है और नाम में सॉफ्टवेयर लगा है, तो इससे कंफ्यूजन है। दूसरा, काफ़ी दिनों से बात आ रहा है कंपनी एनएसई पर लिस्ट होने वाली है, लेकिन एनएसई पर अभी तक लिस्ट नहीं हुई। तो तमाम ऐसे सुधार होने इस कंपनी में जो अभी बाकी हैं और जब तक वो काम अंदरूनी लेवल पर बेहतर तरीके से नहीं होगा तब तक इसके शेयर प्राइस में आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये बातें आप समझ पा रहे होंगे। वहीं पर यदि फंडामेंटल की बात करें, फंडामेंटल भी देख लेते हैं। तो देखिए अभी जैसे देखेंगे तो इस कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है और रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत कम है, 0.14 और 0.19% के आसपास है, जो काफ़ी कम है। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी का बुक वैल्यू पॉजिटिव में जरूर है, दो रुपये के आसपास है। बुक वैल्यू ठीक है पेनी स्टॉक के हिसाब से, लेकिन शेयर प्राइस बुक वैल्यू से नीचे आ गया है, जबकि शेयर प्राइस जो है कंपनियों का बुक वैल्यू से ऊपर होना चाहिए। इसके अलावा बात करें तो कंपनी के जो प्रमोटर्स उन्होंने अपने शेयर्स को थोड़ा सा गिरवी रखा है, तकरीबन 2.42%। ये ये ठीक नहीं है, प्रमोटर्स अपने शेयर्स को गिरवी तब रखते हैं जब उनके पास पैसों की कमी होती है। तो जाहिर सी बात है इस कंपनी के पास तो पैसों की कमी है। उसके अलावा देखेंगे तो कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है, कई क्वार्टर से देखेंगे तो धीरे धीरे डिक्रीज ही हो रहा है, बढ़ तो नहीं रहा है। इसमें मेरा ये सजेशन रहेगा कि आपके पास यदि इस कंपनी के स्टॉक हैं तो आप क्या कीजिए, हाफ क्वांटिटी तुरंत सेल कर दीजिए और हाफ क्वांटिटी को होल्ड करके रख सकते हैं। यदि निकलना चाहे तो पूरे तरीके से निकल सकते हैं, हालांकि पूरे तरीके से मत निकलिएगा क्योंकि Share Market कभी भी कुछ भी हो सकता है कि आधा वही क्वांटिटी यदि आप उसमें बचा के रखे रहेंगे तो जब ये चलेगा तो आपके पूरे लॉसेस को रिकवर कर देगा। तो Indian infotech में यही बात है कि आपको समय देना होगा। समय अब ऐसा नहीं कि पूरा ज़िंदगी इसी एक स्टॉक में खपा देना, और भी दूसरे स्टॉक्स हैं जिसमें आप अपना पैसा लगा के अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं, इधर से लॉस को जो लॉस हुआ उधर रिकवर कर सकते हैं। तो मेरी बात मानिए, आधा क्वांटिटी सेल कर दीजिए मार्केट प्राइस पर और आधा अपना होल्ड करके रख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इसके बारे में यानी कि Indian infotech के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। वीडियो अच्छी लगी होगी, फिर भी मन में कोई कन्फ्यूजन या सवाल है तो हम कमेंट में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। आप मुझसे पर्सनली जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।